हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। फ्रेंड्स, एक और नई जानकारी के साथ होगी हूँ आपके सामने हाजिर। फ्रेंड्स, बहुत ही फ़ायदेमंद है ये जानकारी। इसे अगर आप अपनाते हैं तो आप बिल्कुल फिट रहते हैं और आपकी दिनचर्या बिल्कुल फर्स्ट क्लास जाएगी। फ्रेंड्स, बहुत ही बेनिफिशियल ये वीडियो है आपके लिए, आप इसे पूरा देखिएगा। तो फ्रेंड्स, जब भी हम ड्राई फ्रूट्स खाते हैं ना, तो उन्हें हमें गर्मियों में किस तरह से खाना है फ्रेंड्स, उसे हमें भिगो कर खाना है। जब हम नट्स को भिगो देते हैं ना फ्रेंड्स, तो उसमें जो आयरन, प्रोटीन, कैल्शियम और जिंक जैसे कई पोषक तत्व जो होते हैं ना, हमारे शरीर में जाते ही बहुत अच्छी तरह से डाइजेस्ट हो जाते हैं फ्रेंड्स, उन्हें फिर प्रॉब्लम नहीं होती पचाने में। तो इसमें जब पानी में हम डालते हैं ना नट्स को, तो जो पानी होता है ना, एसिड में मौजूद फाइटिक एसिड को हटा देता है, जो हमारे मतलब अपच का कारण बनता है। तो पचने में इसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती जब हम इसे भिगो कर खाते हैं फ्रेंड्स। इसलिए हमेशा जब भी आप इसे भिगो भिगो कर खाएँ, इस तरह से मत खाएँ। तो भिगोने से और भी हमें कई फ़ायदे मिलते हैं फ्रेंड्स। इसमें भिगोने से टैनिन निकल जाता है और मेवों का जो स्वाद होता है वो भी काफ़ी दुगना बढ़ जाता है फ्रेंड्स, खाने में बहुत टेस्टी हो जाती है। भीगे हुए नट्स खाने से हमें बहुत ही ज़्यादा एनर्जी भी मिलती है। आप दिन की शुरुआत भीगे हुए नट्स से करें ना, तो आपका समय जो सुबह का समय जो शुरुआत होती है, तो रात को सोने से पहले आप बिल्कुल अपने आप को एनर्जी से भरपूर पाएंगे फ्रेंड्स। इतने बेनिफिशियल हो जाते हैं जब हम भिगो कर नट्स को खाते हैं। और फ्रेंड्स, वज़न कम करने में भी ये हमारी हेल्प करता है। इसमें जो पिस्ता और अखरोट है ना, वो तो आप ज़रूर इसमें ऐड कीजिए। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं ना, तो वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि अखरोट और बादाम जो फ्री रेडिकल्स को दूर करने में अहम भूमिका निभाते हैं फ्रेंड्स। इसे खाने से जो हमारा जो त्वचा है ना, वो बहुत ही शाइन करने लग जाती है, हमारा फेस काफ़ी ग्लो करने लग जाता है, हम बिल्कुल युवा दिखने लग जाते हैं, मतलब और भी ज़्यादा जवान हो जाते हैं। तो आप इसका सेवन ज़रूर कीजिए, नित्य करिए, रोज़ खाइएगा फ्रेंड्स। और ये गलत बात नहीं है, बिल्कुल सही बात है। भिगो कर खाने से ना हमारे जो, जो ड्राई फ्रूट्स है, हमें कई गुना फ़ायदा करते हैं। आप इसे खाना स्टार्ट करेंगे, आपको खुद ब खुद पता लग जाएगा फ्रेंड्स। पिस्ते में भी काफ़ी अच्छी मात्रा में फाइबर होता है, जो हमारे पाचन तंत्र को बहुत ही बेस्ट रखता है फ्रेंड्स। इसमें जो शरीर में अच्छे बैक्टीरिया हैं उन्हें बढ़ाने में सहायक करता है। पेट बिल्कुल स्वस्थ हो जाता है। हमारे कब्ज़ जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं ना, वो भी बिल्कुल ख़त्म कर देता है। जो मखाना है फ्रेंड्स, इसे मैंने इसलिए ऐड किया है फ्रेंड्स, इसमें भी प्रोटीन अच्छी मात्रा में होता है, फाइबर, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम और भी कई अच्छी पोषक तत्व इसमें होते हैं। और ये हमारी बोन्स के लिए बहुत बेस्ट है फ्रेंड्स, हमारी हड्डियों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हड्डियों में से जो कट कट की आवाज़ आती है ना, वो बिल्कुल आनी बंद हो जाएगी अगर आप मखाना नित्य खाते हैं तो। देखिए, मैंने तो इसे पानी में ही भिगोकर खाने के लिए आपको बता रही हूँ, लेकिन आप इसे ड्राई रोस्ट करके भी खा सकते हैं। वो वीडियो मैंने पहले ही अपलोड की हुई है, तो आप उसे ज़रूर देखिए, आपको खुद ब खुद पता लगेगा। तो आपको मैं इसकी रेशो बता देती हूँ। देखिए, एक व्यक्ति के लिए दो अखरोट की आप गिरियाँ लीजिए, एक चम्मच आप पंपकिन सीड्स ले सकते हैं। देखिए, इन सभी की रेस जो वीडियो है, जानकारी है, मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, आप इस इन, इनके बारे में जो भी बातें हैं जान सकते हैं। तो आठ से दस आप किशमिश के दाने ले सकते हैं। फ्रेंड्स, पाँच काजू, काजू हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होते हैं फ्रेंड्स, ज़रूर इसमें ऐड कीजिए। और पाँच ही मैं बादाम इसमें डाल रही हूँ। ये एक व्यक्ति के लिए मैं बता रही हूँ कि एक व्यक्ति अगर सेवन करना चाहे तो इसकी रेशो कितनी होनी चाहिए। और इसमें हम पाँच से सात पिस्ता भी ऐड करेंगे फ्रेंड्स, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है पिस्ता हमारे लिए। और मखाने देखिए, मैं इसमें इस समय ऐड कर रही हूँ, लेकिन आप जब भिगो कर, रात को भिगोकर सुबह खाते हैं ना, तो पाँच मिनट पहले आप इसे भिगो दीजिए, वही फ़ायदा मिलेगा और ज़्यादा टेस्टी भी लगेंगे। तो मैं तो सिर्फ आपको दिखाने के लिए इस समय भिगो रही हूँ इसमें। तो आपको इसमें पानी डालकर पूरी रात इसे भिगो कर रखना है फ्रेंड्स। बहुत ही फ़ायदेमंद ये चीज़ हमारी बनकर तैयार होगी। हमारा शरीर जो है ना, अगर सुबह आप इसे खाली पेट खाते हैं, पानी इसका निकाल दीजिए और आप इसे अच्छी तरह से चबा चबा कर खाइएगा। फ्रेंड्स, मैं और भी तरीके आपको ज़रूर बताऊंगी कि आप इसको और भी कई तरीक़ों से इन भीगे हुए ड्राई फ्रूट्स को खा सकते हैं, आपको जो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करने वाले हैं। तो अभी मैं आपको बता रही हूँ कि रात को इसे अच्छी तरह से भिगो दीजिए। एक व्यक्ति की रेशो मैं आपको बता रही हूँ ड्राई फ्रूट्स की कितनी आपको चाहिए। और आप सुबह उठे उठते हैं जब, तो आप इसे खाली पेट खाइएगा और चबा चबा कर खाइए, आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। फ्रेंड्स, किशमिश में इतने ज़बरदस्त फ़ायदे हैं, मैं आपको क्या बताऊं। इसे खाने से मतलब आयरन की भी हमें प्राप्ति होती है और बॉडी को भी डिटॉक्स करती है फ्रेंड्स किशमिश। मतलब देखिए, गर्म तासीर के ये होते हैं सारे ड्राई फ्रूट्स, तो अगर हम गर्मियों में इसे भिगो कर खाते हैं ना, तो इनकी सभी की तासीर हो जाती है ठंडी। तो ठंडी होने की वजह से हम गर्मियों में इसे आराम से पचा सकते हैं और हम आराम से डाइजेस्ट भी कर सकते हैं। और देखिए, बादाम को आप जब सुबह खा रहे हैं तो इसका छिलका ज़रूर उतार दीजिए, क्योंकि इसको हमें छिलके के बगैर खाना है, छिलका इसके साथ नहीं होना चाहिए। तो ये भीगे हुए नट्स जो हमारे शरीर में बहुत ही अच्छे, जो इनमें पोषक तत्व हैं, हमारे शरीर की कमियों को पूरा करते हैं। और देखिए, खाने से हमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। इसमें मतलब कि विटामिन ई जो होती है वो मिल जाती है, और भी कई मिनरल्स मिलते हैं, फोलेट मिल जाता है, मतलब कि सुपर फूड्स हैं जो इसमें कैलोरी भी कम होती है, ज़्यादा नहीं होती, गज़ब के लाभ होते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही फ़ायदेमंद होती है ये हमारे लिए भीगे हुए नट्स खाना। फ्रेंड्स, अखरोट जो होता है हमारे जो मस्तिष्क को तेज़ करने में सहायक है, यादाश्त शक्ति हमारी तेज़ करता है। बच्चों को तो ज़रूर खिलाएं। अगर आप बच्चों को खिला रहे हैं ना तो वो पढ़ने वाले होते हैं बच्चे, और उनका दिमाग अगर तेज़ होगा तो वो आगे ही बढ़ेंगे। तो बच्चों के लिए तो स्पेशल इसे ज़रूर आप खिलाएं। काजू भी हमारे ब्रेन में काफ़ी हेल्प करता है, हमारी हड्डियों को मजबूत करता है। हेल्दी फैट होता है फ्रेंड्स काजू में, विटामिन ई होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, मतलब कि भरपूर मात्रा में इसमें पोषक तत्व हैं जो हमारी शरीर की कमियों को करते हैं पूरा। तो आप इसे रात को भिगो दीजिए और सुबह उठ के इसे खाली पेट खाइए और चबा चबा कर खाइए, आपको ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगी। देखिए जो बादाम होते हैं वो भी हमारे ब्रेन के लिए बहुत बेस्ट होते हैं और बादाम को तो ड्राई फ्रूट का राजा माना जाता है, आपको मालूम ही है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है बादाम। तो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, गुणों से भरपूर होता है। तो फ्रेंड्स आप आज से ही इसे खाना स्टार्ट कीजिए, मतलब आज रात को भिगो दीजिए, सात से आठ घंटे भिगोना ज़रूरी होता है और सुबह आप इसे आराम से खाइए। और आप मुझे ज़रूर बताइए कि आपको इससे कितना फ़ायदा मिला है। तो फ्रेंड्स फिर मिलती हूँ एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।